नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, जैसा कि आपको मालूम है कि भारत का जो बैंकिंग सेक्टर है, इंडियन बैंकिंग सेक्टर, वो काफ़ी लंबे समय से एनपीएस की प्रॉब्लम के साथ जूझ रहा था और इसको हमने कंट्रोल में लाना शुरू किया था by a lot of capital infusion into the banking sector, जिसमें आरबीआई का बहुत ही बड़ा रोल था। लेकिन जब से कोविड नाइन्टीन की महामारी आई है उसके बाद से एनपीएस की जो प्रॉब्लम है वो फिर से रीसर्फेस हो चुकी है और यहाँ पर एनपीएस का जो नया दर है वो कहा जा रहा है कि एनपीएस could touch a new high, जिसको कि कंट्रोल करना भारत की इकोनॉमी के लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। इसी के चलते जो भारत के बैंक्स हैं, they have started to build a thirteen billion dollar war chest to battle the bad loans. यहाँ पर कौन से कौन से बैंक्स इसमें जुड़े हुए हैं, कौन से कौन से बैंक्स को ये bad loans बहुत प्रभावित कर रहे हैं और किस तरीके से ये bad loans से निकलने के लिए बैंकों ने यहाँ पर thirteen बिलियन डॉलर का जो पैसा उठाने का बेसिकली एम्बिशन रखा है, किस तरीके से ये उठाएंगे, इन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। राइट, सो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, निकेई एशियन रिव्यू का ये आर्टिकल है। The people who are not aware about Asian Review Nikkei, ये दुनिया का सबसे बड़ा फाइनेंशियल न्यूज़पेपर है जिसकी दुनिया में सबसे ज़्यादा सर्कुलेशन होती है। ये जापान से प्रिंट होता है, ठीक है। इस पर्टिकुलर न्यूज़पेपर ने इसको कवर किया that Indian banks build a thirteen billion dollar war chest to battle the bad loans. यहाँ पर सिचुएशन को समझते हैं हम। बेसिकली आपको मालूम होगा इंडिया आज की डेट में टॉप थ्री कंट्रीज़ में फॉल करता है अगर हम बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ केसेस के ऑफ कोरोना वायरस की। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ केसेस छब्बीस लाख को भी ज़्यादा एक्सीड कर चुके हैं और अगर हम टोटल नंबर ऑफ डेथ्स की बात करें फिफ्टी थाउजेंड से भी अधिक डेथ्स भारत में हो चुकी हैं। ऑब्वियसली एक चीज़ तो क्लियर है कि भारत की इकोनॉमी की सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है and the prime reason over here right now is the COVID nineteen pandemic. यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा चिंता का विषय फिलहाल चल रहा है इंडियन इकोनॉमिक सर्कल्स में वो ये है कि शायद इंडिया को अपना एक रिसेशन फेस करना पड़ेगा। आपको बता दूं, लास्ट टाइम इंडिया ने रिसेशन फेस किया था 1979-1980 में। इसके पहले इंडिया ने रिसेशंस 58 और 66 में फेस किया था। उसके बाद 1990 में जब हमारे ऊपर बैलेंस ऑफ पेमेंट की क्राइसिस आई, उस टाइम पर भी हमने रिसेशन फेस नहीं किया। And to be more important, 2008 में जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस चल रही थी उस टाइम पर भी इंडिया ने यहाँ पर रिसेशन को फेस नहीं किया। द पॉइंट बीइंग दैट अब सिचुएशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है कि रिसेशन भी आ सकता है, ऐसी संभावना लगाई जा रही है। रिसेंटली आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट में इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट किया और उन्होंने साफ-साफ कहा है कि जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी कि जो एनपीएज होते हैं, इनकी जो रेशियो है टू टोटल एडवांसेस, यानी कि टोटल बैंकिंग सेक्टर ने जितने भी लोन्स दिए हैं एनपीएस अपॉन टोटल एडवांसेस, ये इस साल मार्च के अंत तक साढ़े आठ परसेंट थी। अगर सिचुएशन को कंट्रोल में नहीं लाया गया तो अगले साल मार्च के अंत तक साढ़े बारह परसेंट तक की ये रेशियो बढ़ सकती है, which is very very huge. In fact यहाँ पर जो आरबीआई के द्वारा रिलीज़ की गई फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट है, इसने ये भी कहा है अगर हम आज इसको कंट्रोल में नहीं करते हैं तो साढ़े बारह परसेंट की बजाय ये लेवल 14.7% तक भी जा सकता है in the event of severe stress. As you can see, जुलाई 25 की न्यूज़ है, India is heading for another NPA crisis. RBI predicts bad loans could be as high as 12.5% by March, right? यहाँ पर इस ग्राफ के थ्रू आप बहुत ही अच्छे तरीके से देख सकते हैं 2017 में हमारे जो एनपीएस थे वो लगभग अराउंड 9% के आसपास थे। 18 में सिचुएशन ख़राब हुई और हम ऑलमोस्ट 12% को के आसपास पहुँचने वाले थे। 1920 में हम धीरे-धीरे सिचुएशन को कंट्रोल में कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर आता है कोविड नाइन्टीन और कोविड नाइन्टीन की वजह से ये प्रॉब्लम अब सिचुएशन हाथ से निकल चुकी है। एंड फाइनली 21 में जो आंकड़े का अंदाज़ा लगाया जा रहा है, जिन आंकड़ों का, वो कहा जा रहा है कि 12.5% तक इसको टच कर सकता है, राइट। इसी के चलते जो हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं मिस्टर शक्तिकांता दास, इन्होंने साफ-साफ बैंकों को बोल दिया था इन्होंने कि यहाँ पर आपको जो है अपने लिए रिजर्व्स बिल्ड करने शुरू होंगे। So they advised the banks in early July to raise the reserves as the pandemic and the subsequent lockdown could result in more defaults, eroding the bank's cash balance. So RBI Governor Shaktikanta Das asks bank to raise capital in advance. यहाँ पर इन्होंने ये एग्जैक्ट इनके जो वर्ड्स थे, it has become a lot more important that banks have to improve their governance and sharpen their risk management skills. At the same time, banks have to raise capital on an anticipatory basis instead of waiting for a situation to arise. यानी कि हम बेसिकली उस पर्टिकुलर टाइम की वेट नहीं कर सकते जब सिचुएशन हमारे हाथ से निकल जाएगी। हमें यहाँ पे इस एंटिसिपेशन में कि शायद सिचुएशन ऑलरेडी हाथ से निकल चुकी है, यहाँ पर फंड्स को रेज करना शुरू करना होगा। साथ ही में स्ट्रेस करते हुए इन्होंने ये भी कहा कि ये केवल प्राइवेट सेक्टर बैंकों के लिए नहीं बल्कि पब्लिक सेक्टर बैंकों के लिए भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। So it is necessary for both the public and the private sector banks to build up their adequate capital buffers. जैसे ही अनाउंसमेंट होती है उसके बाद कई सारे बैंकों ने बेसिकली यहाँ पर फंड रेजिंग की एक स्प्री चालू कर दी। इस फंड रेजिंग की स्प्री में बैंकों ने डेट इंस्ट्रूमेंट्स को ऑफर करना शुरू किया, इक्विटी ऑफरिंग्स को ऑफर करना शुरू किया और इसमें सबसे पहले आपके आते हैं एक्सिस बैंक, फिर आईसीआईसीआई बैंक और उसके बाद धीरे-धीरे यहाँ पे एचडीएफसी बैंक भी इस लाइन में लग चुके थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सिस बैंक ने रिसेंटली 100 बिलियन रुपीस को रेज करने की बात की है by issuing the shares to qualified institutional buyers. इसके पहले जो इंडिया का काफ़ी बड़ा मॉर्टगेज लेंडर है H D F C, it also closed a deal to raise up to 140 billion rupees. साथ ही में आई सी आई जो कि इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक माना जाता है, it has also floated its 150 billion rupee funding on Monday. So केवल प्राइवेट सेक्टर बैंक्स ही नहीं, यहाँ पर एस बी आई जो कि इंडिया का सबसे बड़ा लेंडर है और इंडिया का सबसे बड़ा प्राइ-, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक भी है, इसने भी अनाउंस किया कि it would also raise 250 billion rupees to maintain its capital requirement. आपको बता दूं केवल बैंकों को ही नहीं, यहाँ पर एन बी एफ सीज़ को भी संकेत दिए दे दिए जा चुके हैं कि आपको भी यहाँ पे पैसा रेज करना पड़ सकता है। सो इन सभी अमाउंट्स को यदि आप जोड़ देते हैं सो तब जाके 13 बिलियन डॉलर रुपीज़ का, सॉरी, 13 बिलियन डॉलर्स का जो आंकड़ा बनता है वो सामने आता है, जिसके आधार पर कहा जा रहा है कि आज की डेट में Indian banks एनपीएस को प्रिपेयर करने के लिए यहाँ पर 13 बिलियन डॉलर्स का अमाउंट रेस कर रहे हैं, राइट। अगर हम बिगर पिक्चर की बात करें सो बेसिकली ये चीज़ सामने आती है that the Indian banking sector is actually reeling under stress, यानी कि बहुत ज़्यादा बोझ है इंडियन बैंकिंग सेक्टर के ऊपर, और इसमें ऑब्वियसली सबसे बड़ा बोझ तो एनपीएस का है ही, लेकिन सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज़ आपको मालूम होगा बैंक्स का जो मेन बिजनेस है, बैंक्स का जो मेन प्रॉफिट होता है वो इनको लेंडिंग से होता है। यहाँ पर बोरोइंग काफ़ी हद तक कम हो चुकी है। क्यों? क्योंकि इकोनॉमी एक डाउनटर्न फेस कर रही है, व्यापार बंद हैं, कई सारे व्यापार चालू नहीं हो पा रहे हैं, कई सारे व्यापार के ऊपर जो है शट डाउन हो चुके हैं। सो जिसकी वजह से एनपीएस के साथ साथ एक नई प्रॉब्लम क्या है, बोरोइंग भी बहुत ज़्यादा कम है, राइट। सो इसका जो सबसे बड़ा इम्पैक्ट पड़ रहा है वो ज़्यादातर पड़ रहा है स्टेट रन बैंक्स के ऊपर। प्राइवेट वाले जो बैंक्स हैं वो फिर भी अपना काम चला पा रहे हैं, लेकिन जो स्टेट रन बैंक्स हैं यानी कि जो पी एस यू बैंक्स हैं या फिर जिनको हम पी एस बीज भी बोल देते हैं, ये ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर फेस कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं Indian banks in crying need for reforms, here's how privatising PSU banks can help. और इसी के चलते आपने सुना भी होगा कुछ समय पहले एक न्यूज़ आई थी जिसमें ये कहा जा रहा था कि हम मैक्सिमम से मैक्सिमम पीएसयू बैंक्स को प्राइवेट बैंक्स में कन्वर्ट कर देंगे। अल्टीमेटली शायद केवल 3 बैंक्स रह जाएंगे जो कि पीएसयू बैंक्स होंगे, बाकी सभी बैंक्स यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में कन्वर्ट कर दिए जाएंगे, बिकॉज गवर्नमेंट के पास इतना पैसा नहीं कि वो, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक्स में पैसे को और ज़्यादा इन्फ्यूज़ कर सके, जिसके चलते उनको ऐसा स्टेप लेना ही पड़ेगा। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि इसके प्रमुख कारण क्या हैं, सो बेसिकली ऑब्वियसली जो इकोनॉमिस्ट हैं वो क्या बोलते हैं, सबसे पहला कारण तो बोलते हैं कि जो I L N F S crisis जो कि अक्टूबर 2018 में चली थी और काफ़ी लंबे समय तक उसका इम्पैक्ट देखने को मिलता है, आई एम श्योर आपने इसके बारे में सुना होगा। एक तो वो वाली क्राइसिस और साथ में जो ऑनगोइंग पैंडमिक है यानी कि जो महामारी है, चल रही महामारी, इसकी वजह से हमारी जो फाइनेंशियल क्राइसिस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। साथ ही में एक और एक्सपर्ट का यहाँ मानना है कि जो बैंक्स का एक्सपोजर है टू द स्ट्रेस्ड सेक्टर्स, जब तक ये कम नहीं होगा तब तक हमारे जो लोन्स के लॉस हैं वो कम नहीं होंगे। और यहाँ पर जो स्ट्रेस सेक्टर्स को हमारा एक्सपोजर है ये ज़्यादा प्रोनाउंस्ड है फॉर द स्टेट बैंक्स, जिसकी वजह से स्टेट रन बैंक्स को ज़्यादा दिक्कत आती है as compare to the private banks. जाते जाते अगर हम बात करें what is the way out of all this, way out तो केवल एक ही है कि जब तक सरकार यहाँ पर इसके अंदर कैपिटल इन्फ्यूज़ नहीं करती है तब तक कुछ नहीं हो सकता है। ऑलरेडी सरकार ने अगर आप देखें पिछले 5 साल में जब से कैपिटल इन्फ्यूजन की बात चलाई गई थी, पिछले 5 साल में लगभग थ्री ट्रिलियन, ट्रिलियन रुपीज़ को ऑलरेडी इन्फ्यूज़ कर दिया है। लेकिन यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये मानते हैं कि जब तक कुछ नया इन्फ्यूजन नहीं होगा तब तक ये स्टेट रन बैंक्स जो हैं ये बेसिकली इस क्राइसिस से बाहर नहीं आ पाएंगे। So the state has not announced anything so far, but we expect some infusions eventually to support the banks capital raising initiatives. इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.